Good morning students, how are you all? Hopefully you will be okay there. ये जो वीडियो है वो सेकंड क्लास के लिए है और सब्जेक्ट है EVS और लेसन है फर्स्ट All about Me, सब कुछ मेरे बारे में। तो शुरू करते हैं। Complete the following information about yourself, कि आपके अपने बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपको क्या करनी है, कंप्लीट करनी है, फिल करनी है। इंट्रोडक्शन आपको सबको आता ही है आपको, और थोड़ा और पढ़ लेते हैं। तो शुरू करते हैं। My name is, मेरा नेम है। अब आपका जो भी नेम है, जैसे सोहन है, गीता है, सीता है, तो यहाँ आ जाएगा my name is, जैसे सोहन। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद में है I am a boy और गर्ल, मैं एक लड़का हूँ या लड़की हूँ। अगर आप बॉय हो तो आप बोलोगे I am a boy, अगर आप लड़की हो तो I am a girl. Okay students, next I am years old, मैं इतने साल का हूँ। जैसे आप फोर इयर्स के हो या सिक्स ईयर के हो तो यहाँ आ जाएगा फोर, सिक्स या एट, जो भी आपकी एज है तो वहाँ आपको ये हाँ फिल करनी है। जैसे I am six years old या I am four years old. Okay, I study in class, मैं इस क्लास में पढ़ता हूँ। जैसे आप सेकंड क्लास में पढ़ते हो तो यहाँ आ जाएगा second, I study in class second. The name of my school is, मेरे स्कूल का नेम है, आपके स्कूल का नेम आपको पता ही है, एलन PUBLIC SCHOOL NETHRANA, तो यहाँ आ जाएगा Allen PUBLIC SCHOOL NETHRANA। Okay students, I live at, मैं यहाँ रहता हूँ। जहाँ भी आप रहते हो, जिस गांव में, जैसे नेठाना में रहते हो तो नेठाना आ जाएगा यहाँ पर। Okay students, my mother's name is, मेरी माँ का नेम है। आपकी माँ का नेम, आपकी माता का नेम जो भी है, जैसे सीता है तो सीता आ जाएगा, या और कुछ नेम है, जो भी आपकी माँ का नेम है वो यहाँ आपको फिल करना है।
My father name is, मेरे पिताजी का नाम है, आपके पिताजी का नाम जो भी है वो यहाँ लिखना आपको। उसके बाद में माय बर्थडे इज़ ऑन, मेरा जो जन्मदिन है वो कब आता है, जैसे टेन मार्च को आता है तो टेन मार्च आ जाएगा, या टेन अप्रैल को आता है तो टेन अप्रैल का अप्रैल आ जाएगा। जो भी आपका जन्मदिन जिस डेट को आता है वो आपका बर्थडे हो जाएगा। इतना समझ में आ गया होगा। तो ऐसे ही आपको भी अपना ऐसे इंट्रोडक्शन क्या करना है, फिल करना है। सबसे पहले माय नेम इज़, फिर I am boy और गर्ल कि मैं लड़का हूँ या लड़की। I am years old, मैं इतने साल का हूँ। I am जैसे छः साल की हो तो I am six years old, अगर एट ईयर्स के हो तो I am eight years old. फिर I study in class a second. The name of my school is ALLEN PUBLIC SCHOOL NETHRANA. I live it I live at, आप कहाँ रहते हो। माई मदर्स नेम इज़, मेरी माँ का नाम। माई फादर्स नेम इज़, मेरे पिताजी का नाम। माई बर्थडे इज़ ऑन, आपका जो बर्थडे है वो कब आता है वो यहाँ लिखना है। ओके ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ दो फ्रेम दिए हुए हैं, तो यहाँ आपको अपनी जो फ़ोटोज़ हैं वो स्टिक करनी है। इस फ्रेम के अंदर फ़िलहाल की जो फ़ोटो आपकी वो यहाँ स्टिक करनी है, चिपकानी है, पेस्ट करनी है। और ये वाला जो फ्रेम है इसमें आपकी जो पुरानी जो पिक्चर है, पुरानी जो फ़ोटो है वो यहाँ स्टिक करनी है। फिर देखना है दोनों में डिफरेंस क्या है, तो वो आपको राइट करना है। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में कर पढ़ेंगे। Thank you and have a nice day.